Use of let let का मतलब है कोई काम करने देना, जिसे हम बोलते हैं कोई काम करने दो, उसे जाने दो, उसे आने दो, उसे खेलने दो, उसे पढ़ने दो, उसे हंसने दो, उसे अंग्रेजी सीखने दो, कोई काम करने दो, तो वहां पर Let का प्रयोग करते हैं। जैसे Let use करेंगे, इसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में कौन आ जाएगा, उसे शब्द, मतलब जो भी आपका नाउन आएगा वो, या फिर जो भी प्रोनाउन आएगा वो यहाँ पर ऑब्जेक्ट होगा। इसके बाद V one plus other word. Example देखते हैं, उसे खाना पकाने दो। और यहाँ पर उसे जो है ये मेरा हो सकता है मेल भी हो सकता है और ये मेरा फीमेल भी हो सकता है। अगर मेल होगा तो हम यूज करेंगे हिम और फीमेल होगा तो हम यूज करेंगे हर। तो सेंटेंस बनेगा Let her cook food, उसे खाना पकाने दो। मतलब मैंने एक ट्रीट किया इसे एक फीमेल के तरह, फीमेल के तरह मतलब हर, अगर मेल रहा था तो हिम यूज करते। उसे किताब पढ़ने दो, तो सेंटेंस होगा let him read a book. यहाँ पर हिम जो है ये है मेरा मतलब मेल है और इसका प्रयोग किया है, इसका सब्जेक्टिव पार्ट हो जाता है ही और हर का सब्जेक्टिव पार्ट होता है सी। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं। उसे जाने दो तो सेंटेंस होगा Let him go. अब इन सभी sentences में हम कर क्या रहे हैं, किस कंडीशन में इसे हम यूज कर रहे हैं। कंडीशन है यहाँ पर permission देना। जब भी आपको किसी को permission देना हो कि ये काम करो वो काम करो, तो वहां पर आप ये कर सकते हैं, मतलब ये काम करो मतलब आप किसी को बोलते हैं कि ये काम करने दो, permission आपका है। तो सेंटेंस बनेगा जैसे उसे अंग्रेजी बोलने दो, तो सेंटेंस बनेगा कि Let him speak English, आपने permission दिया है कि उसे अंग्रेजी बोलने दो, मतलब कि ये जो उसे शब्द लिखा हुआ है इसको किसी ने रोक रहा है कि अंग्रेजी मत बोलो, बट आपने permission दिया कि उसे अंग्रेजी बोलने दो। तो गाइस अंग्रेजी में एक वर्ड है Let और इससे कई सारे sentences बनाए जाएंगे अलग अलग तरह के, अलग अलग कंडीशन में, अलग अलग वर्ड के साथ, अलग अलग मीनिंग के साथ। तो समझते हैं Let, Let का मतलब है कोई काम करने देना। अब समझिए यहाँ पर कोई काम करने देना, इससे पहले आपने क्या किया, permission दे रहा था कि आप permission किसी को दे रहे थे कि उसे यह काम करने दो, उसे वो काम करने दो। अब यहाँ पर क्या है, अब आप permission खुद ले रहे हैं कि मुझे ये काम करने दो, मुझे ये काम करने दो, मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप permission आप permission ले रहे हैं। जब भी आपको permission लेना हो तो उसमें आप प्रयोग कर सकते हैं let plus me plus V one plus object और मी का सब्जेक्टिव पार्ट हो जाएगा आई, इसे मुझे सोचने दो, तो let me think. आपने कहा मुझे सोचने दो, let me think, मुझे लिखने दीजिए, तो आप क्या कर रहे हैं, permission ले रहे हैं, तो let me write, मुझे लिखने दीजिए। मुझे घर जाने दीजिए, let me go to house, मुझे घर जाने दीजिए। मुझे सोने दीजिए, तो सेंटेंस होगा let me sleep. Let me sleep means मुझे सोने दीजिए। तो ऐसे ही sentences बना सकते हैं let की मदद से। अब है, समझते हैं let's. अब ये let's क्या होता है? Let's का मतलब है चलो करते हैं। इसका प्रयोग कब करते हैं? इसका प्रयोग तब करते हैं जब हम लोग एक ग्रुप में हो। जब हम लोग ग्रुप में रहते हैं तो उसमें मतलब प्रपोजल के लिए, प्रस्ताव के लिए प्रयोग करते हैं let's का। जैसे एग्जांपल से आप समझ पाएंगे, जैसे चलो बाहर घूमने चलते हैं, चलो बाहर घूमने चलते हैं, तो आप किसको कहते हैं? जो आपके साथ है, जिस जगह पर आप है, जिसके साथ आप बैठे हुए हैं, अपने दोस्त के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने फैमिली मेंबर के साथ, आप बोलते हैं चलो घूमने चलते हैं। तो पर आप क्या किए, एक प्रस्ताव रखे कि चलो घूमने चलते हैं। तो सेंटेंस बनेगा let's walk outside, चलो बाहर घूमने चलते हैं, let's walk outside. यहाँ पर आपने let's का प्रयोग किया एक प्रपोजल के लिए, जब आप ग्रुप में थे तो उसमें अपनी बातों को करने के लिए चलो ये करते हैं, आप भी करो और मैं भी करता हूँ। चलो अंग्रेजी बोलते हैं, तो सेंटेंस बनेगा let's speak English, चलो अंग्रेजी बोलते हैं। चलो पिज्जा खाते हैं, तो सेंटेंस बनाते हैं let's eat pizza. यहाँ पर हम let और अस जो लिखा हुआ है इसे हम शॉर्ट में प्रयोग किए हैं let's के रूप में, कि let's मतलब let us, अस का मतलब क्या होता है, अस का सब्जेक्टिव पार्ट होता है वी, और वी में क्या होता है, वी हमारा है फर्स्ट पर्सन, इसमें प्रयोग किया जाता है ग्रुप में, मतलब भी मैं, आप, वो, इस बार से मतलब दो तीन को कम से कम एक से ज्यादा होगा। तो यहाँ पर आपका एक से ज्यादा मतलब ग्रुप में हो जाएगा। तो यहाँ पर आप प्रयोग किए हैं let us मतलब let's. ऐसे ही sentences बनाते हैं, जैसे चलो उससे बात करते हैं, तो let's talk to him, let's talk to him, चलो उससे बात करते हैं। Let go, अब let go का मतलब है जाने देना। अब इससे प्रयोग हम कैसे करते हैं, जैसे सब्जेक्ट let या let's plus object V one plus other word. अब ये सेंटेंस हम प्रयोग कर रहे हैं टेंस में, मतलब हम let का प्रयोग आप टेंस में देखते हैं कैसे होता है। जैसे मेरे पापा हमें शाम में घूमने देते हैं, मतलब कोई काम करने के अलाउ करते हैं कि ये काम तुम कर सकते हो, permission देते हैं कि तुम ये काम कर सकते हो और ये काम नहीं कर सकते हो। मतलब जो, जो काम करने देंगे तो मतलब अलाउ करेंगे या permission देंगे। तो इसे इंग्लिश में कहेंगे my father lets us walk in the evening. यहाँ पर देखिए लेट्स क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पर सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है वो है सिंगुलर, और जब सिंगुलर है तो यहाँ पर हमारा लेट्स हो जाएगा, इसमें एपोस्ट्रोफी एस नहीं है, एल ई टी एस मात्र इतना है। वो तुम्हें अंदर आने देता है तो मतलब वो तुम्हें permission देता है कि तुम ये कर सकते हो, तो he lets you come in, वो तुम्हें अंदर आने देता है। रवि उसे किताब पढ़ने देता है, तो let यहाँ पर देखिए कैसे सेंटेंस बनेगा कि Ravi lets him read a book, Ravi उसे किताब पढ़ने देता है। अब है लेटिंग गो, अब इसका मतलब है जाने दे रहा है। अब यहाँ पर क्या बात करेंगे हम, यहाँ पर हम बात करेंगे कंटिन्यू एक्शन को कि काम जो हो रहा है वो कंटिन्यू है, वो भी प्रेजेंट टाइम में। सेंटेंस बनाएंगे subject is am are plus letting plus यहाँ पर गो लिखा हुआ है, गो मतलब यहाँ पर वी वन प्रयोग करेंगे और यहाँ पर अदर वर्ड होगा। एग्जाम्पल है मेरे पास, मैं तुम्हें अंदर आने दे रहा हूँ, तो I am letting you come in, I am letting you come in मतलब मैं तुम्हें अंदर आने दे रहा हूँ। इसी प्रकार से वो तुम्हें कार पार्क करने दे रहा है, मतलब कोई काम करने की permission दे रहा है। अब सेंटेंस में हम सभी सेंटेंस में हम permission देने का काम करते हैं और सेंटेंस में permission देने के लिए मात्र हम यूज कर रहे हैं let का, लेकिन अलग-अलग तरीके से अलग-अलग यहाँ पर सेंटेंसेस में अलग-अलग टेंस में इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। तो सेंटेंस बनेगा he is letting you park the car, वो तुम्हें कार पार्क करने दे रहा है। अमन रवि को उससे मिलने दे रहा है, तो सेंटेंस बनेगा Aman is letting Ravi meet him. यहाँ पर लेटिंग के बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट आ जाएगा, जो भी नाउन या प्रोनाउन होगा, इसके तुरंत बाद वी वन आएगा और इसके बाद जो भी अदर वर्ड आना होगा वो आ सकता है। Will be letting, will be letting means कोई काम करने दे रहा होगा, कोई काम करने दे रहा होगा, तो हम प्रयोग करते हैं इसे कि सुमन उसे अंदर आने दे रहा होगा, तो सेंटेंस बनेगा Suman will be letting him come inside, Suman will be letting him come inside, Suman उसे अंदर आने दे रहा होगा। प्रिया उसे सोने दे रही होगी, Priya will be letting her sleep. यहाँ पर जो इसके बाद जो आएगा ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पर तो वी वन आएगा, लेकिन यहाँ पर जो विल बी के बाद जो let आएगा वो आएगा वी, मतलब वी फोर में, मतलब जैसा टेंस कहेगा, टेंस के अनुसार जो चलेगा वो विल बी के बाद चलने वाला है और इसके बाद जो चलेगा वो हमारा वी वन चलेगा, चाहे सेंटेंस में टेंस मेरा कोई भी हो, doesn't matter, just you have to use V one.
अमन उसे दौड़ने दे रहा होगा, Aman will be letting him run. यहाँ पर देखिए रन मेरा क्या है, वी वन है। Will let go, अब इसे प्रयोग कैसे कर रहे हैं, इसे जाने देगा, कोई काम करने देगा, हंसने देगा, दौड़ने देगा, खेलने देगा, सोचने देगा, सीखने देगा, बोलने देगा, ऐसे हम बोल सकते हैं। मैं उसे जाने दूंगा, तो सेंटेंस बनाते हैं I will let him go, मैं उसे जाने दूंगा। रमेश सभी को किताब पढ़ने देंगे, तो सेंटेंस बनेगा Ramesh will let everybody read the book. यहाँ पर Let के बाद मेरा एवरीबॉडी क्या हो गया, यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया, क्योंकि एवरीबॉडी यहाँ पर मेरा एक प्रोनाउन है। प्रिया उसे खाना पकाने देगी, permission कर रही है, तो Priya will let her cook food. तो sentences आप देख सकते हैं ना कितना इजी तरीके से बन रहा है। बस आपको Let का प्रयोग करना आना चाहिए कि कहाँ पर हम प्रयोग कर सकते हैं, कहाँ पर प्रयोग नहीं कर सकते हैं। Will have let, अब यहाँ पर समझ लीजिए कि Let का जो v1 है ये भी Let होता है, v2 जो होता है ये भी Let होता है, और v3 जो है ये भी Let होता है। मतलब Let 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 होता है, कोई भी वर्ब आपका आ जाए वो Let एक ही तरह रहेगा। तो मतलब हो जाएगा will have let, मतलब कोई काम करने दे चुका होगा। जैसे रोहित उसे किताब पढ़ने दे चुका होगा, तो सेंटेंस यहाँ पर permission की बात करते हैं, तो Rohit will let him read the book. यहाँ पर जो ये Let है, यहाँ पर Let है हमारा वर्ब का थर्ड फॉर्म के रूप में, लेकिन यहाँ पर मुझे पता नहीं चल रहा है। अगर will have के साथ अगर गो आना रहेगा तो क्या आ जाएगा, गोना आ जाएगा। स्पीक आना रहेगा तो स्पोकन आ जाएगा, लर्न आना रहेगा तो लर्न हो जाएगा, रन आना रहेगा तो रन ही आएगा, क्योंकि मेरा v1 और v3 दोनों एक ही होता है रन का। सुमन उसे अंदर आने दे चुका होगा, तो Suman will have let him come in या कम इनसाइड भी बोल सकते हैं। अमन उसे सोने दे चुका होगा, Aman will have let him sleep. देख सकते हैं कोई काम करने दे चुका होगा। Use of can let, can let का मतलब होगा कोई काम करने दे सकता है, या पर permission है या पर एबिलिटी की थोड़ी बात होगी। जैसे हम बोलते हैं कि वे लोग रवि को टीवी देखने दे सकते हैं, permission करेंगे यहाँ पर क्योंकि उसके पास कैपेसिटी है, तो सेंटेंस बनेगा कि they can let Ravi watch the TV, मतलब टीवी मतलब आप टेलीविजन भी कह सकते हैं। वो तुम्हें जाने दे सकता है, तो he can let you go, he can let you go, वो तुम्हें जाने दे सकता है। अमन उसे खेलने दे सकता है, यहाँ पर जो ये दे सकता है ये permission के लिए दे सकता है, permission देने के लिए दे सकता है, इसी तरह ये प्रयोग हो रहा है। तो सेंटेंस बनेगा कि Aman let, Aman can let him play, Aman उसे खेलने दे सकता है, Aman can let him play. तो इसे sentences आप आसानी से बना सकते हैं। Then you can practice as well because this is the very easy concept.
Could let, could let का मतलब है कोई काम करने दे सका। हम लोग सभी को कार पार्क करने दे सके, तो सेंटेंस बनेगा we could let everybody park the car. इससे मैं उसे खेलने दे सका, तो वी कुड, ये देखिए मैं उसे खेलने दे सका, I could let him play. अगर हम खेलने दे सके तो we could let him play, ऐसे बोल सकते हैं। रवि उसे अंदर आने दे सका, तो Ravi could let him come inside. यहाँ पर मेरा जो ऑब्जेक्ट में मेरा हिम आ रहा है, इस हिम को हम चाहे तो नाउन या प्रोनाउन में चेंज कर भी सकते हैं, किसी दूसरे में भी। तो doesn't matter that you are speaking, you have to understand that how to use it well. Should let, should let का मतलब है कोई काम करने देना चाहिए, जैसे रवि को उसे नहाने देना चाहिए, तो Ravi should let him take a bath. जब भी हम ऐसे sentences बनाते हैं कि कोई काम करने देना चाहिए और वहां पर permission की बात हो, तो वहां पर ऐसे सेंटेंस का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे हम बोलते हैं अमन को उसे अंग्रेजी सीखने देना चाहिए, तो Aman should let him learn English. Riya को उसे सोने देना चाहिए, तो Riya should let her sleep. तो sentences ऐसे ही बना सकते हैं शुड की मदद से, और शुड के साथ लगा हुआ वर्ड है let. आप समझते हैं ये let क्या होता है। Let का v1 let होता है, let का सेकेंड फॉर्म let होता है, let का थर्ड फॉर्म let होता है, फोर्थ फॉर्म हो जाता है लेटिंग और फिफ्थ फॉर्म हो जाता है let's. अब यहाँ पर देखिए हमारा जो let's है ये क्या है, ये शॉर्ट फॉर्म है let और अस का। ये lemme क्या है, ये lemme हमारा let me, let me मतलब lemme बोलते हैं, और let us क्या हो गया हमारा, इसे हम शॉर्ट में बोलते हैं let's. अब इन सभी को अगर sentences में प्रयोग किया जाता है तो ज्यादा कंफ्यूज तो हम इसमें करते हैं कि ये lemme क्या है और ये हमारा let's क्या है। अब let's है हमारा कि let us को हम शॉर्ट में बोलते हैं let's, और इसका प्रयोग करते हैं जब हम ग्रुप में होते हैं, मतलब कम से कम दो लोग तो होना चाहिए। और ये let's ये हमारा वर्ब के तरह काम करता है, जैसे गो हमारा काम करता है, स्पीक हमारा काम करता है, वर्ब के तरह उसी प्रकार से मेरा let करता है। और ये sentences में हमारा वर्ब के तरह काम करता है, जैसे let V one, let V two, let V three, letting V four, let's V five. ये आपका सेंटेंस में प्रयोग होगा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। आई होप कि आप ये सभी जानते होंगे पहले से भी। So guys, thanks for watching, that's all for today.